जय हिंद। इस वीडियो में Welspun india ltd company पर बात करेंगे। Welspun india को टेक्सटाइल सेक्टर का किंग कह सकते हैं, लेकिन इस किंग की स्थिति पिछले कुछ दिनों से काफ़ी खराब चल रही है। लगभग एक माह से भी अधिक समय हो गया जब से कंपनी के शेयर प्राइस में डाउन ट्रेंड शुरू हुआ था। हालांकि नीचे तो काफ़ी दिनों से लुढ़क रहा है, लेकिन पिछले एक माह से काफ़ी तेजी से शेयर प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है। ऐसे में इस वीडियो में हम लोग इस कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर टेक्सटाइल सेक्टर के इस किंग में कमी क्या है, किस कारण से इतना नीचे जा रहा है। मैं बताऊंगा कि कंपनी के बिजनेस मॉडल के हिसाब से इसका फ्यूचर क्या है, इसमें फ्यूचर ग्रोथ है या नहीं, क्या हमें इसमें नया इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। हर एक चीज़ पर तफसील और तसल्ली से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरुआत एकदम शुरू से करेंगे। समझिए, Welspun india जो है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में इसकी स्थापना हुआ था और यह वेल्सपन ग्रुप का ही एक हिस्सा है। पहले यह वेल्सपन पॉलिस्टर के नाम से जाना जाता था, लेकिन फिलहाल में Welspun india के नाम से जाना जाता है। Welspun india ltd. अब समझेंगे, ये largest home textile manufacturer company है। आज जो आप ट्राइडेंट का नाम सुनते हैं टेक्सटाइल सेक्टर में, कभी एक समय था कि इसका नाम टेक्सटाइल सेक्टर में सबसे ज़्यादा लिया जाता था। मार्केट कैप है दस हज़ार करोड़, मतलब यह एक मिड कैप कंपनी है और शेयर प्राइस है अंठानवे रुपये पचास पैसा। देखिए अभी डाउन ट्रेंड में है, हो सकता है जब आप वीडियो देखें तो उस समय शेयर का प्राइस एक दो रुपये ऊपर या नीचे हो गया हो, लेकिन अभी फिलहाल अंठानवे रुपये पचास पैसा है। हाई लगा चुका है एक सौ इकहत्तर रुपये का, अर्थात इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। और कब आया था तो वह भी देख लीजिए, तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को इस कंपनी ने अपना हाई बनाया था एक सौ इकहत्तर रुपये का। अगर आप देखेंगे तो साल भर पहले, अभी मार्च चल रहा है, पिछले साल जब मार्च अप्रैल में चले जाएंगे तो इस कंपनी का शेयर प्राइस सत्तर पचहत्तर रुपये के आसपास हुआ करता था। यहाँ से लगभग जुलाई दो हज़ार इक्कीस से जब नब्बे तिरानवे रुपये के आसपास इस कंपनी का शेयर प्राइस था, यहाँ से इसमें एक अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला और एक सौ इकहत्तर रुपये का हाई लगाया तीस सितंबर को। एक सौ इकहत्तर रुपये का हाई लगाने के बाद शेयर प्राइस डाउन जाने लगा, लेकिन लगातार डाउन नहीं जाता, बीच बीच में उठा फिर नीचे गया, फिर उठा फिर नीचे गया। मतलब इस शेयर ने मौका भी दिया कि अगर आप इसमें नया एंट्री लेना चाहते तो एंट्री ले लीजिए, और जो शेयर होल्डर थे उनको भी मौका दिया, अगर आप निकलना चाहते हैं तो निकल लीजिए। फिलहाल इस साल अगर आप देखेंगे तो एक फरवरी दो हज़ार बाईस से जब इसका शेयर प्राइस एक सौ तैंतालीस रुपया था, तब से इसमें भयानक गिरावट शुरू हुआ है और कह सकते हैं कि एक फरवरी से जो इसमें भयानक गिरावट का दौर शुरू हुआ है, अभी तक इसमें गिरावट जारी है। अब समझिए कि ये गिरावट आखिर हो क्यों, समझेंगे। सबसे पहला कारण रसिया यूक्रेन का तनाव, मतलब दोनों देश का राष्ट्रपति मिलकर पूरा दुनिया को तबाह करके रख दिया। अपना इकोनॉमिक तो बर्बाद हो ही रहा है, साथ में ये पूरे दुनिया के अर्थव्यवस्था को चौपट करने पर लगे हुए हैं। इन दोनों के बीच जो लड़ाई चल रहा है, उसकी लड़ाई को लेकर पूरी दुनिया भर के शेयर बाजारों का हाल एकदम डामाडोल है। भारत का मार्केट भी नीचे की तरफ जा रहा है और जब मार्केट नीचे की तरफ जा रहा है तो आजकल लगभग जितनी कंपनियां सबका शेयर प्राइस डाउन जा रहा है। तो एक तो ये असर है ही, साथ में जो कंपनी का फंडामेंटल है ये पिछले कुछ क्वार्टर से कुछ ठीक नहीं चल रहा है। ना तो कंपनी को ऑर्डर अच्छे मिल रहे हैं, ना कंपनी का सेल्स अच्छा से हो रहा है। आप देखेंगे क्वार्टर थ्री का जो रेवेन्यू आया था, इसमें इसका जो रेवेन्यू था डिक्रीज हुआ है, कम हुआ है, प्रॉफिट भी कम हुआ है, अर्निंग पर शेयर भी कम हुआ है। हालांकि इस इसी क्वार्टर में अगर साल भर पहले देखें तो साल भर के मुकाबले कंपनी का रेवेन्यू प्रॉफिट अभी ज़्यादा है, लेकिन क्वार्टरली बेसिस पर इसमें गिरावट है, रेवेन्यू भी कम हुआ है, प्रॉफिट भी कम हुआ है और अर्निंग पर शेयर की तो कुछ बात ही नहीं है। यहाँ जब आप देखेंगे कंपनी के पास रिजर्व तो आप पाएंगे कंपनी के पास रिजर्व ठीक ठाक है, तीन हज़ार छः सौ तिरानवे करोड़ का रिजर्व है और यह बढ़ रहा है, यह बहुत अच्छा बात है। लेकिन जब आप देखते हैं कि कंपनी के ऊपर कर्जा भी है तीन हज़ार एक सौ चौरानवे करोड़ का, मतलब लगभग लगभग जितना रिजर्व है उतना ही मान लीजिए कंपनी के पास कर्जा भी है। और उससे भी दिक्कत की बात यह है कि कर्जा भी बढ़ते जा रहा है। तो इस हिसाब से जब कंपनी को प्रॉफिट नहीं हो रहा है और कर्जा है कि लगातार बढ़ते जा रहा है तो फिर रिजर्व रखने का कोई फायदा नहीं है। एक समय ऐसा आएगा जब कंपनी का जो कर्जा है रिजर्व से अधिक हो जाएगा। हालांकि कंपनी के पास असेट्स है पचासी सौ पैंसठ करोड़ का और यह साल दर साल बढ़ते जा रहा है, यह प्लस पॉइंट है। और एक प्लस पॉइंट यह भी है कि कंपनी का जो लायबिलिटीज है अड़तालीस सौ बाईस करोड़ का, यह हालांकि यह भी कुछ कम नहीं है, ज़्यादा ही है, लेकिन यह कम हो रहा है साल दर साल। तो अगर ये दोनों पॉइंट ऐसे चलते रहें तब तो कुछ बेहतर है, लेकिन यह दोनों पॉइंट भी ऐसे ही चलना चाहिए, इसको बढ़ना चाहिए और इसको कम होना चाहिए, लेकिन इसमें उल्टा है। तो फंडामेंटली कुछ बहुत बुरा नहीं है, लेकिन फिर भी क्वार्टरली बेसिस पर अगर रिजल्ट ठीक आते हैं, ज़्यादा नहीं, अगर सिर्फ प्रॉफिट भी अच्छा आने लगे, प्रॉफिट बढ़ने लगे तो कर्जा अपने आप कम होने लगेगा। समझिए कंपनी डिविडेंड देती है, टेक्सटाइल सेक्टर की ज़्यादातर कंपनी डिविडेंड देती है, अच्छी बात है। कंपनी हर एक साल डिविडेंड देती है। पिछले साल इसने 24 मार्च 2021 को डिविडेंड दिया था, कितना, 15 पैसा प्रति शेयर। टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनियां होती है पैसा में ही डिविडेंड देती है, पता नहीं क्यों। यह तो मिड कैप कंपनी है, इसके पास पोटेंशियल, इसको कम से कम एक दो रुपये डिविडेंड देना चाहिए। इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अच्छी खासी है, सत्तर पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत की हिस्सेदारी है और फॉरेन वालों की भी हिस्सेदारी है लगभग नौ प्रतिशत तथा पब्लिक के पास लगभग सोलह प्रतिशत की हिस्सेदारी है और डी आई वाले भी लगभग पाँच प्रतिशत इसमें है। मतलब हिस्सेदारी के मामला में जिसके पास जितनी होनी चाहिए वो है, लगभग सभी को इसमें शामिल है। अब समझिए शेयर प्राइस डाउन जा रहा है तो अभी इसका जो मेन स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है छियानवे रुपये अंठावन पैसा है। हालांकि रेजिस्टेंस लेवल भी एक सौ पाँच रुपये का, लेकिन चूंकि शेयर प्राइस नीचे जा रहा है तो फिलहाल सपोर्ट लेवल की बात करना ज़्यादा सही रहेगा। तो सपोर्ट लेवल यह है, यहाँ पर आकर ठहर जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर और भी नीचे जा सकता है। आर एस आई आ गया है सत्ताईस, हालांकि सत्ताईस बहुत कम है। टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनियों के लिए आर एस आई सत्ताईस तक नहीं आना चाहिए, सामान्यतः तीस के आसपास से ही ऊपर उठ जाता है। लेकिन मैंने कहा कि जैसे ये लड़ाई जो है दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है, मार्केट दिन प्रतिदिन डाउन होते हैं, आज के दिन भी निफ्टी भयानक टूटा है, तो इसी सब कारण से इसमें अभी भी डाउन ट्रेंड जारी है। लेकिन कंपनी बहुत ठीक है। देखिए टेक्सटाइल सेक्टर का भारत में मैं बार बार कहता हूँ बहुत तगड़ा भविष्य है, इसको लेकर आप बेफिक्र रहिए। और अगर आपका इसमें इन्वेस्टमेंट है, ऊपरी लेवल पर बाई करके आप फंसते हैं तो बिल्कुल नहीं घबराइए, आने वाले समय में आपको कंपनी प्रॉफिट कमा कर देगी, लेकिन आपको धैर्य रखना होगा, आपको इसमें बने रहना होगा। और कोई नए लोग हैं इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मेरा सजेशन है कि अगर आप टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी को चुनते हैं तो किसी ग्रोइंग कंपनी को चुनिए। हालांकि यह भी ठीक है, इसमें आप बेशक कर सकते हैं, लेकिन इसका शेयर प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। आप ट्राइडेंट को देख सकते हैं और भी टेक्सटाइल सेक्टर की काफ़ी सारी कंपनियां, मैंने इसके ऊपर प्रॉपर एक वीडियो बना के अपने प्ले लिस्ट के पेनी स्टॉक वाले वीडियो में डाला हुआ है, आप उसमें देख सकते हैं, चुन सकते हैं। फिर भी मर्जी आपकी है, आप जैसा चाहें इसमें भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे comment में पूछिए, और पर्सनली मुझसे जुड़कर कोई बातें करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।